नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपनी रसोई में। गणेश चतुर्थी आते ही मन में तरह तरह के मोदक घूमने लग जाते हैं, जैसे मंदिर में मिलते हैं और कलरफुल जैसे हलवाई की दुकान पर मिलते हैं। कोई ड्राई फ्रूट से बनाता है, कोई चावल के आटे से, कोई सूजी से तो कोई बिस्किट से, अपने अपने तरीके से कोई कलर डालता है तो कोई बिना कलर का। और आज हम भी बनाएँगे घर पर गणेश जी के लिए स्वादिष्ट मोदक। और ना हम मैदा डालेंगे और ना हम यहाँ पर दूध डालेंगे और ना तेल, कुछ भी नहीं डालेंगे हम। और हम बनाएँगे वेजिटेबल से। बहुत आसान है इनको बनाना। सबसे पहले यहाँ पर लेंगे दो गाजर, मैंने दो ली लेकिन एक ही लेंगे और एक मैं साइड में रख दूँगी। धो लिए थे मैंने, अच्छे से पहले धो लेना और अब इसे छील देने हैं ताकि इसमें कोई डस्ट वगैरह होगा, धूल का कण तो हट जाए। अब गाजर पहले छील लेना है। अब हम छीलेंगे ये beetroot, इसको भी सेम तरीके से छील लेंगे अच्छे से पहले दोनों को। और अब यहाँ पर कद्दूकस लेना है, बारीक वाले सांचे से इसको ग्रेट करेंगे बारीक बारीक एकदम से। और गाजर हो गया ग्रेट। अब हम करेंगे ये beetroot ग्रेट, बस सेम उसी सांचे से बारीक वाली तरफ से। और इसमें नुकीले भी होते हैं कोन इसके, तो अपनी सेफ्टी से करेंगे। और ये दोनों ग्रेट हो गए। और अब हम एक कढ़ाई या पैन कुछ भी ले लेंगे, घी लेंगे। मैंने तो आधा ही चम्मच लिया है घी, और इसमें ज़्यादा घी की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है, ना आटा ना कुछ। और यहाँ पर चीनी डालेंगे एक चम्मच। और अब डालेंगे इसमें ये milk pawder, कोई भी ले सकते हो आप milk pawder, दूध का यूज़ नहीं करना। और ये चीनी ना अपना ये पानी रिलीज कर दिया, जैसे ये सूख जाएगा इकट्ठा होने लग जाएगा एक साथ। जैसे अब इसमें डालेंगे हमें हरी वाली इलायची, आप चाहे तो पाउडर भी डाल सकते हो, मैंने कूट ली थोड़ी मोटी मोटी सी। और अब ये एक सार हो गया है। और यहाँ पर हमने गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है, नहीं तो चीनी डाली है ना जलने का भी डर रहेगा। और अब इसको किसी थाली या प्लेट में निकाल लेंगे साइड में। अब मैं सेम कढ़ाई में सेम तरीके से सेम प्रोसेस से घी डालेंगे और गाजर जो हमने ग्रेट किया है, चम्मच घी और एक चम्मच चीनी और दो हरी इलायची और एक चम्मच ये milk pawder. बस सेम प्रोसेस है, सेम क्वांटिटी में, बस इतने हमने गाजर है इतना ही हमारा ये beetroot. और ये झटपट बन के भी तैयार हो जाते हैं, बिना किसी कलर के, बिना किसी झंझट के। घर पर बस गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना हमको। और बहुत जल्दी बन जाती है पाँच मिनट में, आटा नहीं, कुछ नहीं, भूनने का भी झंझट नहीं, और बिना सांचे का बनाएँगे घर पर। इसी तरह से ये भी नीचे से इकट्ठा हो गया। अब इसको भी एक प्लेट में निकाल लेंगे और तुरंत रखेंगे इनको फ्रिज में और ठंडा होने देंगे। थोड़ी देर में ठंडे हो जाएँगे और अब निकाल लेंगे किसी प्लेट में। हाथ हमारे सूखे होने चाहिए, यानी कि पानी नहीं होना चाहिए। अगर पानी है तो थोड़ा पूछ लीजिएगा। और अब हम हाथ से बनाने वाले हैं मोदक। अगर सांचे से आप बनाना चाहते हो तो सांचे से भी बना सकते हो। मैं हाथ से बनाकर दिखा रही हूँ। अच्छे भी बनते हैं सेम बाज़ार जैसे। और ये चम्मच की सहायता से सेम सांचा देंगे हमें, अच्छे बनते हैं। तो मैं पहले बना लेती हूँ और फिर हम इसमें शेप देंगे चम्मच से। तो इस तरीके से मैं पहले बना लेती हूँ सारे गाजर की जितनी हैं। इसी तरह से बनाने बहुत अच्छे बनते हैं और इकट्ठा हो जाता है जो हमने इसमें milk pawder डाला है और चीनी डाली है, तो उसमें ये एक सार हो जाता है और बॉन्डिंग बहुत अच्छी आती है इसकी। आटे से भी अच्छी आती है। आटे में तो कभी हम इसमें दूध ज़्यादा डाल देते हैं या कुछ, तो इसमें बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। बस हमने सुखाना इसका पानी और अच्छे से सांचे में भी बन जाते हैं, हाथ में भी। हमने घी का यूज भी नहीं किया, हाथों में, हाथ में बिना घी का सूखे हाथों से बना रहे। इसी तरह से शेप दे के बन जाते हैं। और ये बन के हो गए तैयार। अब बनाएंगे हम beetroot के। अब beetroot वाले बनाएंगे। और इसमें कितना बढ़िया कलर आया है। इसका तो कलर ही अपना अलग होता है beetroot का, गाजर का अपना कलर होता है। इन सब की अपनी अपनी मिठास भी होती है और दूध में भी एक मिठास होती है, तो हमने चीनी भी उसी क्वांटिटी में रखनी है थोड़ी सी। और हाथ में भी इसका कितना कलर आ रहा है, तो बिना किसी कलर का हमें बाज़ार की कोई कलर की ज़रूरत ही नहीं है यहाँ पर। तो इस तरीके से आज बनाएंगे हम गणेश जी के मोदक, उनके फेवरेट मोदक, और बच्चे भी खा लेंगे जो beetroot नहीं खाते, गाजर खाने से भागते हैं, और भोग लगाने के बाद उनको देंगे। तो इस तरीके से बन गए हमारे ये मोदक। अब हम इनमें ड्राई फ्रूट जो हमने बारीक बारीक काट लिए थोड़े बहुत, वो चिपका देंगे। आप चाहिए तो यहाँ पर गुलाब की पंखुड़ियाँ भी लगा सकते हो, वो भी बहुत अच्छी लगती हैं। तो इस तरह से मोदक हो गए बन के तैयार। और अब मैं इनमें भी लगा लूँगी, गाजर वाले में भी।
आप अगर नहीं लगाना चाहते हो तो ये दिखने में अच्छा लगता है। गुलाब की पंखुड़ियाँ भी लगा सकते हो, फूल भी लगा सकते हो आप, वो भी अच्छे लगते हैं। बस इस तरीके से अरे बन के हो गए तैयार। अब गणेश जी का भी भोग भी लग गया। और आपको कैसी लगी मेरी recipe? यदि आपको मेरी ये recipe पसंद आए तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और आप भी बनाएं गणेश जी को। जितने दिन भी घर में रखते हो तरह तरह के बनाए। आप और भी वेजिटेबल से भी बना सकते हो, लौकी से भी बना सकते हो। तो इस तरह से मैंने बनाए गणेश जी के लिए आज ये झटपट पाँच मिनट में बने मोदक और बहुत स्वादिष्ट भी होते हैं, बच्चे भी खा लेते हैं। और आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना सकते हो। और यदि मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक दे, सब्सक्राइब दे और।